Everyone, in this video I am going to discuss about the program for BCD addition using 8085 microprocessor. मैंने यहाँ पर टू नंबर्स ले लिए हैं तो हम इसका एडिशन परफॉर्म करेंगे। तो बिफोर एक्सप्लेनिंग द प्रोग्राम मैं पहले नॉर्मली आपको बताती हूँ कि BCD addition हम परफॉर्म कैसे करते हैं, how we perform the BCD addition. ठीक है, तो these are two numbers. First हम क्या लिखते हैं, आप डायरेक्टली भी परफॉर्म कर सकते हो इन हेक्स, और आप सिंपल ये कर सकते हो कि आपके जो नंबर्स हैं इन्हें बाइनरी में कन्वर्ट करो। फॉर एग्जाम्पल सेवन को हम क्या लिखेंगे, जीरो वन वन वन, ठीक है, and five can be written as zero one zero one, ठीक। Now this five zero one zero one, ठीक। Now nine one zero zero one, ठीक। अब हम इन नंबर्स को ऐड करेंगे। जब हम यहाँ पर ऐड करेंगे तो one plus one is zero, carry one, one आया, वन जीरो से वन और वन, ठीक। यू कैन सी कि this summation is greater than nine, ठीक है। अगर ये ग्रेटर देन नाइन है मीन्स कि this is not a BCD number, because जो BCD नंबर्स होते हैं वो आपके जीरो टू नाइन होते हैं। This summation is greater than nine means कि दिस इज इनवैलिड BCD, ठीक है, दिस इज इनवैलिड BCD। अब हमें इसे अगर वैलिड करना है तो नाउ वी एड सिक्स और बाइनरी में हम क्या लिख सकते हैं, जीरो वन वन जीरो, ठीक है। तो जो रिजल्ट आया उस पर हम क्या ऐड करेंगे, जीरो वन वन जीरो, सिक्स को ऐड किया। What is the value, zero plus zero zero, one plus one zero, carry आई यहाँ one, one one one, three one से आएगा one, again I carry one, one and one से क्या आएगा जीरो, और जो नाउ जो कैरी यहाँ जनरेट होगी this carry will be added to the next number, means कि ये जो कैरी है ये कहाँ जाएगी, ये हमारी ऐड होगी यहाँ पर, ठीक है, दिस वन, ठीक। Now summation of these three, one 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 से यहाँ क्या आएगा वन, कैरी वन, वन वन से जीरो, अगेन वन, वन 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 से वन एंड यहाँ वन, ठीक। Now again this number is greater than nine means कि दिस इज इनवैलिड BCD। तो अगर हमें इसे वैलिड करना है तो हम इसमें सिक्स का एडिशन करेंगे। सिक्स का एडिशन करेंगे तो रिजल्ट क्या आया, वन जीरो से वन, जीरो वन से वन, वन वन जीरो, वन कैरी गई तो यहाँ जीरो और यहाँ वन, ठीक है। तो दिस इज द रिजल्ट। तो हम रिजल्ट में क्या कैलकुलेट करेंगे, अगर हम इसको डेसिमल्स के फॉर्म में लिखें तो व्हाट इज रिजल्ट, यहाँ हमें मिला वन, यहाँ हमें मिला थ्री और ये हमें मिला फोर ठीक है? तो this is the result ठीक है? आप चेक करो, अगर सेवन फाइव फाइव नाइन को आप नॉर्मल मैथमेटिक्स में ऐड करते हो तो फाइव एंड नाइन फोर्टीन की फोर पावर आई वन वन और सेवन एट एट और फाइव थर्टीन तो हमारा सेम आंसर आता है, ठीक है? मीन्स कि हमने सही परफॉर्म किया है, ठीक है? आपने क्या याद रखना है? If you want to add by using binary तो आप पहले नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करोगे then add करोगे। If result of summation is less than if summation is less than और इक्वल टू नाइन तो वो आपका वैलिड है तो आपको उसमें सिक्स ऐड नहीं करना है। If result of summation is greater than nine तो वो हमारा इनवैलिड है और उसमें हम सिक्स को ऐड करेंगे। फिर उसके बाद जो रिज़ल्ट आएगा that will be the final BCD result ठीक है? ये मैंने बाइनरी के फॉर्म में बताया। अगर सेम रिज़ल्ट को हम हेक्स में करते हैं तो हम कैसे करेंगे? ये हमारा सेवन फाइव क्योंकि आपके जो Microprocessor में आज वैल्यू फ़ीड करोगे, वो हेक्स में फ़ीड करोगे, ये seven five five nine add करेंगे। फाइव और नाइन क्या होगा? फोर्टीन फोर्टीन को हम क्या लिखते हैं? E E is greater than nine तो हम इसको वैलिड करने के लिए सिक्स ऐड करेंगे। फोर्टीन प्लस सिक्स क्या होता है आपका? Fourteen plus six will be twenty और ट्वेंटी हमारा डेसिमल में हुआ। अगर हम इसको हेक्स में लिखते हैं तो this value is equal to one four तो यहाँ क्या आएगा? फोर कैरी हमारी यहाँ ऐड हुई। One plus seven eight eight और प्लस फाइव एट और प्लस फाइव is thirteen thirteen को हम क्या लिखते हैं? डी ठीक है? D D is greater than nine तो इसे वैलिड BCD करने के लिए हम इसमें क्या ऐड करेंगे? सिक्स तो डी मीन्स की थर्टीन प्लस सिक्स is nineteen और नाइनटीन को हम हेक्स में लिखते हैं वन थ्री तो result will be one three. तो आइदर आप ये मेथड यूज़ करो या बाइनरी वाला सिस्टम यूज़ करो, दोनों केसेस में आपका आंसर सेम आएगा, आप कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हो जो आपको समझ में आता है, ठीक? अब हम जब प्रोग्राम लिखेंगे तो हमें सबसे पहला क्या चाहिए? उसके अगर आप एल्गो लिखते हो तो फ़र्स्ट हमें क्या चाहिए? हमारे पास होने चाहिए टू नंबर्स। हमने क्या किया? हमारे पास टू नंबर्स थे, ठीक है? ठीक है, टू नंबर्स थे। अब इन नंबर्स को हम क्या करेंगे? ऐड करेंगे, ठीक है, ऐड द नंबर्स. अब ऐड करने के बाद you can see कि हमारे कैरी भी आ सकती है और नहीं भी आ सकती है, हमारे पास दोनों कंडीशन होगी, ठीक है। और अगर कैरी होगी तो हमें उसे डिस्कार्ड नहीं करना है, सेव करना है। मीन्स कि हमें एक कैरी रजिस्टर भी रखना पड़ेगा। कैरी रजिस्टर को हमें इनिशियली किस पे रखना पड़ेगा? जीरो जीरो पर, ठीक है। फिर हम चेक करेंगे C F is equal to zero और वन, ठीक है। अगर वन आता है तो कैरी रजिस्टर की जो भी वैल्यू होगी उसमें वन का इंक्रीमेंट होगा, और अगर कैरी नहीं आता है तो हमारी सी एफ की वैल्यू क्या होगी? जीरो होगी, ठीक। अगर कैरी आपकी आ जाती है तो आपका कैरी रजिस्टर में वन का इंक्रीमेंट होगा, और लास्ट में आप क्या करोगे, डिस्प्ले करोगे रिजल्ट को, ठीक है। क्या करेंगे हम? डिस्प्ले करेंगे रिजल्ट को, ठीक है। तो ये एल्गो हो गई। इस एल्गो को हम फ्लो चार्ट से ही बता सकते हैं और सीधे हम इसका प्रोग्राम भी लिख सकते हैं। तो मैं इसका प्रोग्राम लिखती हूँ, ठीक है। हमारे पास क्या है, टू नंबर्स हैं, ठीक है, टू नंबर्स हैं। तो सबसे पहले हम मानते हैं कि हमारा जो फर्स्ट नंबर है, फर्स्ट नंबर है, फर्स्ट नंबर की लोकेशन जो है वो टू जीरो सिक्स वन है, ठीक है। This is the location of first number. And जो हमारा सेकंड नंबर है, सेकंड नंबर हमारा नेक्स्ट लोकेशन में है, मीन्स कि two zero six two H में, ठीक है। और आफ्टर एडिशन जो हम रिजल्ट सेव करेंगे, थर्ड मीन्स कि जो हमारा रिजल्ट आया थर्टी फोर, इसको हम करेंगे third means third, third, third कहने का मीन्स है कि रिजल्ट, ठीक है, रिजल्ट का लोअर साइड, रिजल्ट का लोअर साइड जो हम सेट करेंगे, सेव करेंगे, वो टू जीरो सिक्स थ्री में करेंगे। और जो उसकी कैरी होगी, कैरी को हम सेव करेंगे टू जीरो सिक्स फोर में, ठीक है, क्लियर है। These two use for input data और these two locations is use for output data, clear. तो अब हम प्रोग्राम करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, हम प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जब भी हम एडिशन करेंगे तो हम मान के चल रहे हैं कि कैरी आ भी सकती है और नहीं भी आ सकती है। अगर कैरी आती है और नहीं भी आती है तो हम एक कैरी के रजिस्टर लेंगे M B I C zero zero, ठीक है। इसको हमने क्या लिखा कि हमने carry register, carry register C is equal to zero zero पर इनिशियलाइज कर दिया, ठीक। नाउ अब हम फर्स्ट नंबर को कॉल करेंगे। फर्स्ट नंबर मीन्स कि L X I H two zero six one, ठीक है। तो ये क्या हुआ, address of first number in H L pair, ठीक है। मीन्स कि अगर ये लाइन एग्जीक्यूट होती है तो एच एल पेयर का कंटेंट क्या होगा, टू जीरो इन एच और सिक्सटी वन इन एल, ठीक है। ये होगी हमारी फर्स्ट वैल्यू, ठीक। नाउ अब हम फर्स्ट नंबर को मूव कराएँगे कहाँ, एक्यूमुलेटर में। तो हम क्या लिखेंगे, मूव ए कॉमा एम, ठीक है। तो आफ्टर एग्जीक्यूशन ऑफ दिस हमारा जो फर्स्ट नंबर है, फर्स्ट नंबर मीन्स कि हमने इस क्वेश्चन में क्या लिया था, सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव हमारा कहाँ चला जाएगा, इन एक्यूमुलेटर, क्लियर, ये हो गया, ठीक। नाउ अब हमें फर्स्ट नंबर मिल गया, अब हमें सेकंड नंबर चाहिए और सेकंड नंबर की लोकेशन क्या है, टू जीरो सिक्स टू। तो हम यहाँ लिखेंगे आई एन एक्स एच। जैसे ही हमने आई एन एक्स एच किया तो हमें क्या मिल गया, सेकंड Number address in H L pair, means कि after execution of this H L pair की वैल्यू क्या हो गई, 2062। ये हो गया एच, ये हो गया हमारा L. This is the value of H L pair, ये एड्रेस हो गया, ठीक। अब सब कुछ फर्स्ट नंबर हमें यहाँ मिल गया, सेकेंड नंबर हमें यहाँ मिल गया। अब हम क्या करेंगे, इन नंबर्स को ऐड करेंगे। तो हमने क्या लिखा, ऐड एम, ठीक है। तो ऐड एम क्या करता है, add M add the content of accumulator plus with the content of memory pointer and जो रिजल्ट आया उसको मूव करेगा इन एक्यूमुलेटर, ठीक है। जो भी रिजल्ट आएगा उसको क्या मूव करेगा, इन एक्यूमुलेटर, ठीक। अब अगर आपको याद हो जब हमने यहाँ BCD addition किया था तो हमने चेक किया था आफ्टर समेशन की result is greater than 9 और नॉट। अगर ग्रेटर होता था तो हम उसमें 6 ऐड करते थे, मीन्स कि हम उसे वैलिड BCD में कन्वर्ट करते थे। तो हमारे पास एक इंस्ट्रक्शन है, हम यूज करेंगे डी ए ए, ठीक है। डी ए ए क्या करेगा, ये करेगा decimal adjust accumulator content, means कि जो एक्यूमुलेटर में रिजल्ट आया अगर वो ग्रेटर देन 9 है तो वो इन प्रोसेसर ही उसमें 6 को ऐड करेगा और उसको वैलिड रिजल्ट में कन्वर्ट करेगा, ठीक। अब इस एडिशन के बाद हमारे कैरी आने के चांसेस हो सकते हैं, तो हम क्या लिखेंगे, जे एन सी। अगर कैरी नहीं आती है तो हम कहाँ जाएँगे, लूप 1 लिख देती हूँ मैं, लूप 1, आप उसको कुछ भी नाम दे सकते हो, लूप 1, डिस्प्ले, एनीथिंग। मैंने इसको नाम दे दिया लूप 1, ठीक है। अगर कैरी नहीं आई मीन्स कि हमने 2 डिजिट के नंबर को ऐड किया टू टू डिजिट्स के एंड रिजल्ट भी हमारा 2 डिजिट का आया, तो हम सीधे क्या करेंगे उस केस में, हम लूप 1 पर पहुँचेंगे और लूप 1 में हम क्या करेंगे, जो एक्यूमुलेटर में रिजल्ट था आफ्टर दिस ऑपरेशन उसको हम स्टोर करेंगे कहाँ पर, एस टी ए। क्या लिखा था हमने, रिजल्ट, एक्यूमुलेटर का रिजल्ट will stored in 2063, तो हम लिखेंगे एस टी ए 2063। इससे क्या होगा कि जो आपका लोअर बाइट ऑफ रिजल्ट है, मीन्स कि जो 34 है, लोअर बाइट ऑफ रिजल्ट जो है, lower byte of result will store in 2063H, ठीक है। हाँ, अब नाउ अगर कैरी आ जाती है तो क्या करते, अगर कैरी आती है तो हम कैरी को इंक्रीमेंट करते, आई एन आर सी लिखते, ठीक है। मीन्स कि अगर कैरी होती तो जो कंटेंट ऑफ सी है उसमें हम 1 का इंक्रीमेंट करते और वो हमारी सी की न्यू वैल्यू होती, ठीक है, क्लियर। सी की वैल्यू 0 है, प्लस 1 किया तो वो क्या हो जाएगी, 0 1, ठीक। जब रिजल्ट स्टोर कर दिया तो नाउ अब हमें कैरी को स्टोर करना होगा। कैरी हमारा कहाँ है, रजिस्टर सी में, तो हम उसे कहाँ मूव करेंगे, पहले एक्यूमुलेटर में मूव A comma C, carry C से कहाँ आई, एक्यूमुलेटर में। अब हम उसको एस टी ए करेंगे, एस टी ए कहाँ पर करना है, 2064, तो हम यहाँ लिखेंगे 2064, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, कैरी स्टोर इन 2064H, ठीक है। नाउ हमारा प्रोग्राम डन हो गया, तो हम क्या करेंगे, H L T halt stop करेंगे, ठीक है। अब आप जब इसको चेक करोगे तो आपके जो इनपुट डेटा होंगे, input data for this program memory location 20, जो हमने फर्स्ट लोकेशन यूज की थी 61H पर हमारा जो फर्स्ट नंबर होगा दैट इज 75, जो हमने एग्जाम्पल डिस्कस किया उसके लिए 75 है, एंड 2062 पर एच पर हमारा जो दूसरा नंबर होगा, सेकेंड नंबर, वो अकॉर्डिंग टू दिस एग्जाम्पल वो क्या है, fifty, 59। Now after execution of this program output data हमें क्या मिलेगा, आउटपुट डेटा हमें क्या मिलेगा, आउटपुट डेटा हमें 2063 पर क्या मिलेगा, 34H जो हमने ये ऐड किया, एंड 2064 पर हमें क्या मिलेगी, कैरी मीन्स की 01H, ठीक है। जब आप करेंगे तो आप इसको वेरीफाई करिएगा, ठीक। अब मैं एक बार लोकेशंस बता देती हूँ, क्योंकि ये तो हमने जब एग्जाम में लिखना है प्रोग्राम हम ऐसे लिख देंगे, बट जब हम इसे रन कराएँगे सिमुलेटर पे या किट पर तो वो लूप 1 नहीं लेता है, उसको एड्रेस रिक्वायर्ड होता है। तो पहले हमें वो एड्रेस आनी चाहिए, बिकॉज हम पहले प्रोग्राम लिखेंगे देन हम उसको राइट करेंगे। और इस केस में तो मशीन यहाँ तक आप पहुंचोगे तब तक ये लाइन आपकी जा चुकी होगी, मीन्स कि आपको पहले ही कैलकुलेट करना पड़ेगा सो that कि आप जेएनसी के सामने ये लूप 1 का एड्रेस आप लिख सको, ठीक है। तो मैं सारी चीजें बता देती हूँ। सबसे पहले तो ये आपके क्या है, दिस इज ऑप कोड, ठीक है। ये आपके क्या है, ये आपके ऑपरेंड्स हैं, ठीक है। ये हमने क्या लिखा, मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा, आप इनको डिटेल में लिख सकते हो, कमेंट्स पूरा सेंटेंस के फॉर्म में, ठीक है। अगर आपके एग्जाम में आता है प्रोग्राम लिखें इस तरीके से। मशीन कोड मैं नहीं लिख रही हूँ क्योंकि उसे हमें जरूरत नहीं है। हम लिखेंगे अब यहाँ पर मेमोरी एड्रेस, मेमोरी एड्रेस, ठीक है, एड्रेस, ठीक। सपोज मैंने जो प्रोग्राम स्टार्ट किया 2000 पे स्टार्ट किया, 2000 की लोकेशन पर मैंने क्या लिखा, एमबीआई, ठीक है। This is a 2 byte instruction, तो एलएक्सआई के लिए जो एड्रेस होगा वो क्या होगा, 2002, ठीक है। Now this is two byte three byte instruction, L X I H is a 3 byte instruction, तो मूव की जो लाइन होगी वहाँ पर रैम एड्रेस होगा 2005, ठीक। Move is a 1 byte instruction, तो I N X will be occur at 2006। I N X is a 1 byte instruction, तो ऐड जो होगा हमारा वो होगा 2007 पर, ठीक। Now add M is a one byte instruction, तो 2008 पर हमारा होगा डेसिमल एडजस्ट एक्यूमुलेटर, ठीक। This is again one byte instruction, तो जेएनसी हमारा जो होगा वो 2009 पर होगा। Now JNC is a three byte instruction, तो ये तीन एड्रेस लेगा नाइन ए बी, तो हमारा INR will be occur at 2000 C, ठीक है, 2000 सी पर होगा, ठीक है। अब two thousand INR is a one byte instruction, तो हमारा जो दिस एसटीए है ये हमारा होगा एट 2000 डी, ठीक है। अब STA is a three byte instruction, तो STA will take D E F, और एफ के बाद आता है वन जीरो, मीन्स कि मूव हमारा अकर होगा 2010 पर। Move is a one byte instruction, तो next STA will be occur at 2011। STA is again three byte instruction, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 2014। हाल्ट, हाल्ट आपका कहाँ अकर होगा 2014 पे। This is the last location जब आपका प्रोग्राम रन करेगा तो आफ्टर एग्जीक्यूटिंग ऑल इंस्ट्रक्शन आपके प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू 2015 होगी। और जब आप प्रोग्राम को टाइप करोगे किट पर या आप सॉफ्टवेयर का यूज करके सिमुलेटर पे प्रोग्राम को रन करोगे तो जेएनसी के सामने जो आप वैल्यू लिखोगे वो वैल्यू होगी दिस लूप एड्रेस, मीन्स कि आप लूप वन जहां पे लिख रहे हो उसकी जगह पे आप क्या लिखोगे टू जीरो जीरो डी, क्योंकि Microprocessor के सिमुलेटर या आपकी किट लूप वन को नहीं समझती, वो समझेगी किस एड्रेस पर हमें जाना है, ठीक है। From my side this is the complete program for BCD addition. If you have any doubt please write down in comment section. Thank you.